हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल mummy ki rasoi में। आज हम जा रहे बनाने आलू का कटलेट्स। इसको हम सिर्फ पाँच मिनट में रेडी करेंगे, तो वीडियो को पूरे एंड तक देखना। तो चलिए शुरू करते हैं आलू के कटलेट्स बनाना। सबसे पहले गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे, फिर हम कढ़ाई बैठाकर तेल डाल देंगे। इसके बाद इसमें जीरा डाल देंगे। जीरा के साथ ही साथ ही हम थोड़े से अदरक, थोड़े से लहसुन डाल देंगे। इन सबसे इसका फ्लेवर टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। इसके बाद हम इसमें हरी मिर्च डाल देंगे। अगर आपको हरी मिर्च पसंद नहीं है तो छोड़ भी सकते हैं, लेकिन इससे थोड़ा तीखापन आएगा तो हमारा कटलेट्स बहुत ही टेस्टी लगेगा। फिर हम इसको चला लेंगे। बनाने का तरीका बहुत ही आसान है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इसके बाद हम इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। फिर हम इसको ऐसे ही चला लेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। इसके बाद आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। इससे थोड़ा तीखापन भी आएगा और खाने में बहुत ही अच्छा भी लगेगा। तो है ना बनाने का तरीका बहुत ही आसान। फिर हम थोड़े से काली मिर्च, जीरा पाउडर डाल देंगे। इन सबको चला देंगे। ये तो हमारे घर में सामान होता ही है, तो इसमें कोई टेंशन करने की बात ही नहीं है। इसके बाद हमने पाँच छः आलू लिया, उसको बॉईल कर दिया। फिर हमने उसको छील कर हमने उस कढ़ाई में डाल दिया। फिर हम इसको मिला लेंगे, क्योंकि हम आलू का कटलेट्स बना रहे हैं तो इसलिए हमें आलू की तो ज़रूरत पड़ेगी ही। इसमें हम पोहा का यूज़ नहीं करेंगे। फिर हम इसमें एक चम्मच नमक डाल लेंगे। नमक के साथ ही साथ थोड़े से चाट मसाला डाल लेंगे। चाट मसाला ये एक सीक्रेट रेसिपी है कटलेट्स बनाने का। इसके बाद थोड़े से हरी धनिया डाल लेंगे। हरी धनिया से फ्लेवर टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। फिर हम इसको मिला लेंगे। एक से दो मिनट तक अच्छी तरीके से पकाएंगे और साथ ही गैस की फ्लेम को मीडियम रख लेंगे। तो है ना बनाने का तरीका बहुत ही आसान, इसमें कोई झंझट कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप इस तरीके से बनाकर खाएंगे तो आप अपनी उंगलियां चाटते रह जाएंगे। आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। बच्चों को टिफ़िन में बना कर दीजिएगा या तो शाम के नाश्ते में खाइएगा, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो ये देखिए हमारा आलू फ्राई हो चुका है। इसके बाद हमने इसमें एक चम्मच अरारोट पाउडर डाला है। अगर आपके पास अरारोट पाउडर नहीं है तो बेसन भी डाल सकते हैं। इसके बाद हम मैदा थोड़ा सा लेंगे और उसका घोल बना लेंगे। थोड़े थोड़े पानी डालकर एक इसका अच्छा सा घोल बना लेंगे। मैदा हम इसलिए बना रहे हैं ताकि जब हम कटलेट्स बनाएंगे ना तो मैदा में डुबो को डालकर बनाएंगे। इसके बाद हम इसमें चावल के आटे डाल लेंगे। चावल के आटे से हमारा कटलेट्स बहुत ही कुरकुरा बनेगा।
तो ये देखिए हमारा घोल रेडी हो चुका है। फिर हम गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे, कढ़ाई बैठाकर उसमें रिफाइंड ऑयल डाल देंगे। इसको अच्छी तरीके से हीट होने देंगे। इसके बाद हम एक आलू को लेंगे हाथ से, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमें ऐसे करना है। आप चाहो तो कोई और भी शेप लगा सकते हैं। तो ये देखिए हमारा रस का बुरादा है, रस यानी कि टोस्ट को हमने मिक्सी में पीस लिया। तो ये देखिए हमारा तेल हीट हो चुका है। इसके बाद जो हमने मैदा लेते हैं, मैदा में डुबोकर फिर हम रस में डुबो लेंगे। इसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे। तो सारे को हम ऐसे रेडी कर लेंगे। फिर हम जाकर कढ़ाई में डाल देंगे और इसको तीन से चार मिनट तक अच्छी तरीके से फ्राई होने देंगे। तो है ना बनाने का तरीका बहुत ही आसान, तो आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। उससे क्या होगा कि जो हमारे नए नए वीडियो होते हैं ना, वो सबसे पहले आपके पास आएंगे। सब्सक्राइब करने का ऑप्शन बिल्कुल फ्री है। इसके बाद हम सारे कटलेट्स को डाल देंगे। तो ये देखिए तीन से चार मिनट होने के बाद हमारा कटलेट्स फ्राई हो चुका है। जब इस स्टेज में आ जाए तो हम इसको निकाल लेंगे। तो चलिए सर्व करते हैं। तो ये लीजिए हमारा गर्मा गर्म आलू का कटलेट्स तैयार हो गया। कितना परफेक्ट लग रहा है ना। तो आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, नीचे कमेंट करके बताइएगा कि आज की रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।